Hello guys, welcome back to another video. और आज हम बात करने वाले हैं फार्माकोलॉजी थर्ड की सिक्स सेमेस्टर के यूनिट नंबर वन के चैप्टर नंबर थ्री के, जिसका नाम है expectorants and antitussive. तो क्या होते हैं expectorants और क्या होते हैं एंटीटसिव, तो इस बारे में हम बात करेंगे। और मैं आपको बता दूं, इससे पहले के जो दो वीडियोज है उसमें मैं एंटी अस्थमेटिक ड्रग्स जो है कवर कर चुका हूँ, और उसके बाद जो सेकंड वीडियो था वो था हमारा drugs used in management of COPD, तो वो हमारा दूसरा वीडियो था। और ये हमारा होने वाला है चैप्टर नंबर थ्री। तो इस यूनिट में जो है टोटल फाइव चैप्टर्स है, तो दो चैप्टर कवर ऑलरेडी हो चुके हैं, आप जाके जो प्लेलिस्ट चेक कर लेना। और अब बात करते हैं चैप्टर नंबर थ्री की। तो इसमें हम पढ़ेंगे expectorants के बारे में और एंटीटसिव के बारे में। तो जान तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं क्या कुछ होता है। तो इनके बारे में समझने से पहले हम पहले कफ को समझ लेते हैं, कफ क्या होता है। तो कफ आपने जनरली सुना होगा, खांसी, तो ये आपने कॉमनली नाम सुना होगा। और अब मार्केट जाके खांसी की सिरप ले आते हैं, यानी कफ सिरप ले आते हैं। तो सबसे पहले हमें समझना होगा कफ होता क्या है। तो इसकी अगर डेफिनेशन की बात करें तो it is a protective reflex which is caused by the mucus release in the respiratory tract. तो सपोज ये हमारा जो है गला है नॉर्मली, और इसमें क्या है बहुत ज़्यादा म्यूकस आ जाता है, यानी बलगम आ जाती है आपके में। तो जब क्या होगा, यानी हमारी बॉडी ऑक्सीजन इनहेल करती है और जो है सी ओ टू को बाहर एक्सहेल करती है। तो ऑक्सीजन तो अपन अंदर ले लेंगे नोज के थ्रू, और क्या जब हम सी ओ टू को जब हम बाहर करेंगे तो उसे बाहर निकलने के लिए क्या है रुकावट आ जाएगी यहाँ पे। तो जब रुकावट आएगी तो बॉडी क्या है झटके के साथ जो है सी ओ टू को बाहर निकलती है। ये रुकावट आ गई हमारे गले में, और सी ओ टू को अगर बाहर निकलना होगा तो इसे झटके के साथ निकलना होगा, क्योंकि ये आसानी से नहीं निकल पा रही है। तो हमारी बॉडी क्या है एक रिफ्लेक्स एक्शन यानी प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्स एक्शन शो कर दी है, ताकि जो है सी ओ टू बाहर निकल सके। तो उसे बाहर निकालने के लिए हमारी बॉडी क्या है झटके के साथ जो है सी ओ टू को बाहर निकालती है। तो उसी को हम खांसी बोलते हैं। तो यानी झटके के साथ सी ओ टू बाहर निकलेंगे और उसके साथ जो कफ भी बाहर निकलेगा थोड़ा बहुत, तो उस केस को हम क्या है खांसी बोलते हैं। तो ये होगी हमारी जनरल कफ की डेफिनेशन नॉर्मल सी। और अब हम बात करते हैं कि हमारा कफ होता क्यों है, इसके पीछे क्या क्या कारण रहते हैं। तो कफ होने के हमारे काफ़ी सारे कारण रहते हैं। तो जैसे सबसे पहले हम बात करेंगे by activating mechano chemoreceptor which is present in the throat. तो हमारा जो गला है वहाँ पे क्या है मैकेनो कीमो रिसेप्टर जो है प्रेजेंट रहते हैं, और जो क्या है हमारा जो म्यूकस रिलीज करते हैं वहाँ पे गले में, यानी गले को क्या है ब्लॉकेज करते हैं, यानी कफ को रिलीज करने लगते हैं। और बात करें हम सेकंड पॉइंट की, तो by activating respiratory tract infection. तो जो सांस लेने का हमारा जो ट्रैक रहता है यानी रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट रहता है, तो उसमें क्या है इन्फेक्शन कॉज हो जाता है, उसकी वजह से भी क्या है कफ होने लगता है। और बात करें थर्ड पॉइंट की, तो वो हमारा by activating stretch receptor which is present in the lungs. तो कुछ हमारे जो रिसेप्टर हैं वो क्या है लंग्स में प्रेजेंट रहते हैं, जैसे हमारी मास्ट सेल्स वगैरह हुई। तो जब कोई फॉरेन पार्टिकल जब अंदर जाता है हमारी लंग्स में, तो वो क्या उसके साथ अटैच हो जाता है, और उस केस में क्या है जो है इन्फ्लामेशन मीडिएटर्स यानी जो है एंटी हिस्टामिन्स वगैरह क्या है रिलीज होने लगते हैं और वो क्या है कफ को कॉज करने लगते हैं हमारे गले में। तो उस केस में भी जो है कफ रिलीज होता है हमारा। तो ये हो गई हमारी कफ की डेफिनेशन। उसके बाद जो है ये रीजन्स हो गए कि किन किन वजह से जो है कफ हमारे गले में बनने लगता है। और अब बात करेंगे हम टाइप्स ऑफ कफ की कि कफ जो है कितने टाइप्स का होता है। तो प्रोडक्टिव कफ क्या होता है कि प्रोडक्टिव कफ में जो है म्यूकस प्रोड्यूस होता है, यानी आपके गले में जो है बलगम बनती है, यानी म्यूकस बनने लगता है, तो उस केस को हम बोलते हैं प्रोडक्टिव कफ, ठीक है। यानी जब आप खांसते हो तो जो क्या है म्यूकस जो है बाहर आता है, यानी निकल निकल के गले से, तो उसे हम बोलते हैं प्रोडक्टिव कफ। और नॉन प्रोडक्टिव कफ क्या होता है, म्यूकस इज नॉट प्रोड्यूस, है ना। तो इसमें क्या है, इसे हम सूखी खांसी बोलते हैं और प्रोडक्टिव को हम क्या है गीली खांसी बोलते हैं। तो सूखी खांसी में क्या है म्यूकस नहीं बनता है, आपके केवल गले में दर्द होता है, तो उस केस को हम बोलते हैं नॉन प्रोडक्टिव कफ। तो इसमें क्या है म्यूकस नहीं बनता है हमारा, तो ये एकदम सूखी खांसी होती है। और अब बात करेंगे हम इसके दो और टाइप्स की, जैसे एक्यूट कफ होता है हमारा और एक होता है हमारा क्रोनिक कफ। तो सबसे पहले हम समझेंगे एक्यूट कफ क्या होता है। तो when the cough duration is about two to three weeks this is called acute cough. तो अगर हमारा कफ दो से दो से तीन अगर वीक हफ्तों तक रह रहा है तो इसे हम बोलेंगे एक्यूट कफ, ठीक है। तो ये इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, नॉर्मली आपको खांसी हो जाती है तो वो दो से तीन हफ्ते तक रह सकती है, तो इस कंडीशन को हम तो इस कंडीशन को हम बोलेंगे एक्यूट कफ। तो हमारा जो एक्यूट जो कफ रहता है वो किन किन वजह से जो है कॉज हो सकता है। तो सबसे पहले इन्फेक्शन अगर आपको हो जाता है तो इस केस में आपको जो है एक्यूट कफ बन सकता है। कोल्ड अगर आपको सर्दी हो जाती है, निमोनिया हो जाता है आपको, और हुपिंग कफ, कफ, ठीक है। तो ये जो कुछ रीजन्स हैं जिसकी वजह से क्या है एक्यूट कफ आपको हो सकता है और वो दो से तीन हफ्तों तक रह सकता है नॉर्मली। और बात करते हैं अब हम क्रोनिक कफ की। तो क्रोनिक कफ क्या होता है, when cough duration is up to seventy three weeks this is called chronic cough. अगर और आपका अगर कफ जो है काफ़ी समय से आपको खांसी हो रही है और वो सही नहीं हो रही है और बहुत टाइम हो गया उसे, काफ़ी महीने निकल गए, तो इस कंडीशन में जो है इसे हम बोलेंगे क्रोनिक कफ। और इसके कॉज होने के काफ़ी सारे रीजन्स हैं, जैसे एनवायरनमेंट पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा है, स्मोकिंग वगैरह अगर आप स्मोक करते हैं, और लैरिंगाइटिस और पल्मोनरी टीबी और टीबी का जो केस है उसमें भी क्या है खांसी जो है लंबे समय तक रहती है, महीनों तक रहती है उसमें खांसी। और फिर हमारे जो है एस इनहिबिटर्स, तो जो एस इनहिबिटर्स होते हैं, जो मेडिसिन रहती हैं, हमारे ड्रग्स रहते हैं एस इनहिबिटर्स, अगर हम उन्हें ज़्यादा लेते हैं और तो वो भी क्या है हमारी जो है क्रोनिक कफ जो है कॉज कर सकते हैं। तो ये कुछ रीजन्स हैं जो क्या है हमारा क्रोनिक कफ कॉज करते हैं। तो कफ के हमने टाइप्स पढ़ लिए, प्रोडक्टिव होता है, नॉन प्रोडक्टिव, एक्यूट कफ होता है और एक क्या है क्रोनिक कफ होता है। और अब बात करते हैं हम एक्सपेक्टोरेंट और एंटीटसिव की। तो इनके बारे में जो हम डिटेल बाद में देखेंगे, इसलिए हम इसे अभी स्किप कर देते हैं और पहले देखते हैं इसका क्लासिफिकेशन कि क्लासिफिकेशन क्या क्या होता है एक्सपेक्टोरेंट और एंटीटसिव का। तो सबसे पहले हम बात करेंगे फेरिंजियल डिमल्सेंट्स, यानी जो गले में क्या है आपको जो थोड़ा आराम देते हैं। तो ये जो चीज़ें हमारी, ये जो ड्रग्स हैं, ये क्या है हमारे फेरेंजियल डिमलसेंट यानी गले में क्या है चिकनाहट सी पैदा कर देते हैं। जब आपको सूखी खांसी हो जाती है तो इस केस में क्या है आपके गले में दर्द होने लगता है, काफ़ी ज़्यादा खराश सी हो जाती है आपके गले में। तो उस कंडीशन में क्या है कुछ ऐसे लुब्रिकेंट्स टाइप की आपकी जो है ड्रग्स दिए जाते हैं जो आपके गले को क्या है थोड़ा चिकना कर देते हैं और इससे क्या है आपके गले को थोड़ा राहत मिलती है। जिसके कुछ एग्जाम्पल्स हैं वो हमारे लो लोजेंजेस, सिरप्स और लिक्योराइज और क्या है ग्लिसरीन। तो ये क्या है थोड़े लुब्रिकेटेड टाइप की जो ड्रग्स रहते हैं तो वो हमें दिए जाते हैं, तो उससे क्या है क्या है हमारे गले को थोड़ा आराम मिलता है और सूखी खांसी में हमें थोड़ी राहत मिलती है। और अब बात करते हैं expectorants यानी म्यूकोकाइनेटिक्स। तो सबसे पहले मैं बात करूँ इसके दो टाइप होते हैं, एक तो होता है हमारा सीक्रेशन एनहेंसर और एक होता है हमारा म्यूकोलाइटिक। तो इसके बारे में हम थोड़ा सा समझते हैं पहले। जैसे जो सीक्रेशन एनहेंसर होते हैं, जैसे ये है हमारा एक्सपेक्टोरेंट। तो एक्सपेक्टोरेंट जो ड्रग्स रहते हैं हमारे, वो दो तरह से काम करते हैं, या तो वो ब्रेक डाउन कर देते हैं या फिर डाइल्यूट कर देते हैं कफ को, है ना। तो जैसे ये हमारा गला और इसके अंदर है ये म्यूकस, तो या तो ये क्या करेंगे, यानी सबसे पहला टाइप है, या तो ये इसे डाइल्यूट कर देंगे। डाइल्यूट मतलब हमारे जो गले है यहाँ पे क्या है वाटर का सीक्रेशन बढ़ा देंगे। अगर ज़्यादा वाटर का सीक्रेशन बढ़ जाएगा तो ये जो कफ है, जो गाढ़ा कफ है, ये क्या है वाटर के साथ डाइल्यूट होने लगेगा और क्या है इसकी जो डेंसिटी है वो काफ़ी पतली हो जाएगी और जब हम खांसी करेंगे तो उस केस में क्या है ये गले से बाहर निकलने लगेगा धीरे धीरे। तो ये तो हमारा डाइल्यूट कर देता है। और अगर इसी का हम दूसरा टाइप बोले तो क्या है ब्रेक डाउन कर देता है। ब्रेक डाउन का मतलब जो म्यूकस होता है हमारा वो क्या है म्यूसिन प्रोटीन से बना होता है, है ना। तो ये क्या करेगा, ये जो म्यूसिन प्रोटीन होती है इसे क्या है ब्रेक डाउन कर देगा, इसे क्या है छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ देगा। तो इस केस में क्या है जो हल्का हो जाएगा, जो म्यूकस है वो क्या है लाइट हो जाएगा और जब आपको खांसी आएगी तो उसके साथ ये क्या है गले से बाहर निकल जाएगा। तो ये दो तरीके से काम करते हैं हमारे एक्सपेक्टोरेंट। तो एक तो ब्रेक डाउन करते हैं और या फिर डाइल्यूट कर देते हैं। और हम दूसरे केस की बात करें तो वो होते हैं हमारे एंटीटसिव, और वो क्या करते हैं, वो क्या है हमारे जो सिग्नल्स पहुंचते हैं। जैसे मैं आपको बताऊं कि हमारे ब्रेन में क्या है कफ से, कफ क्या है कफ सेंटर रहता है, ठीक है। तो जब भी हमारी बॉडी में कोई एलर्जन आता है तो वो क्या है ब्रेन को मैसेज पहुंचाते हैं, यानी ब्रेन तक सिग्नल पहुंचाते हैं कि हमारी बॉडी में क्या है एलर्जेंस आ चुका है, तो अब आपको क्या करना है कफ को रिलीज करना है। तो हमारे ब्रेन के पास ये मैसेज पहुंचता है, यानी कफ सेंटर के पास पहुंचता है, और ब्रेन क्या है वहाँ से क्या है उसे वापस से जो है उस पर एक्शन लेता है और हमारा क्या है कफ जो है रिलीज होने लग जाता है। तो ये क्या करते हैं एंटीटसिव, ये जो जो बॉडी से जो ब्रेन तक जो सिग्नल पहुंच रहा है, यानी कफ कफ यानी सेंटर के पास जो सिग्नल पहुंच रहा है उसके क्या है ब्लॉक कर देते हैं, यानी सिग्नल को ब्रेन तक पहुँचने ही नहीं देते, यानी कफ सेंटर तक पहुँचने ही नहीं देते। तो अगर सिग्नल ही नहीं पहुँचेगा वहाँ तक तो क्या है ब्रेन हमारा वापस से जो है रेस्पॉन्स नहीं देगा, यानी कफ नहीं रिलीज होगा। तो एंटीटसिव का क्या काम रहता है, ये सीधे सी एन एस पे असर करते हैं, यानी जो कफ सेंटर होता है हमारे ब्रेन में तो उसे क्या है ब्लॉक कर देते हैं, यानी मैसेज को वहाँ तक नहीं पहुँचने देते, तो हमारा कफ क्या है रिलीज नहीं होता। तो अब आप समझ गए होंगे। और अब हम समझेंगे एक्सपेक्टोरेंट यानी जो क्या क्या उसके जो सिरप्स रहते हैं और क्या कुछ उसके ड्रग्स रहते हैं। तो सबसे पहले सीक्रेशन एनहेंसर, यानी वाटर का सीक्रेशन बढ़ाने वाले। तो गले में क्या है वाटर का सीक्रेशन बढ़ जाएगा, तो इससे क्या होगा, जो म्यूकस है वो पतला हो जाएगा और क्या है आराम से बाहर निकल पाएगा। तो इसके जो एग्जाम्पल्स रहते हैं वो हमारे पोटेशियम आयोडाइड, पोटेशियम साइट्रेट और टोबी, टोल्यूबालोस और टोल्यूबालसेम और रहता है हमारा वसाका और अमोनियम क्लोराइड। तो ये हमारे वाटर सीक्रेशन को बढ़ाते हैं। और इसी के हम दूसरे टाइप की बात करें तो वो हमारा म्यूकोलाइटिक। तो म्यूकोलाइटिक क्या कहते हैं, ब्रेक डाउन ऑफ म्यूकस। तो म्यूसिन जो प्रोटीन होती है तो उसको क्या है छोटे छोटे टुकड़ों में जो है ये इसे तोड़ देता है, और जिसकी वजह से क्या है म्यूकस क्या है लाइट हो जाता है और क्या है खांसी के साथ बाहर निकल जाता है गले से। तो इसके जो एग्जाम्पल्स हैं वो हमारे ब्रोमोहेक्साइन और एम्ब्रोक्सोल, एसिटाइल सिस्टीन और कार्बोसिस्टीन। तो ये हमारे जो है म्यूकोलाइटिक के एग्जाम्पल्स हो गए। और अब बात करेंगे हम antitussive drugs की। तो इस इनका क्या तो इनका काम क्या रहता है, कफ सेंटर सप्रेसेंट, यानी कफ सेंटर तक जो हमारा सिग्नल पहुंचता है बॉडी से तो उसको क्या है ब्लॉक कर देते हैं, और ब्लॉक करने की वजह से क्या है बॉडी से क्या है कफ सेंटर तक सिग्नल नहीं पहुंचता और क्या है कफ रिलीज नहीं होता है। तो इसके जो एग्जाम्पल्स हैं ड्रग के, एक होते हैं हमारे ओपियोइड्स और फिर होते हैं हमारे नॉन ओपियोइड्स। तो ओपियोइड्स में आ जाता है हमारा कोडिन, और जो कि जिसके बारे में हमने कब पहले सुना था कि कोडिन क्या बैन हो चुका है, और अभी जो एक्टिव है वो हमारे एथाइल मॉर्फिन और फेलकोडिन। तो ये हमारे दो अभी एक्टिव हैं, कोडिन बंद हो चुका है, बैन हो चुका है। और नॉन ओपियोइड्स की बात करें तो नेस्केपिन और क्या है क्या डेक्स्ट्रोमीथोर्फेन। तो ये हमारे हो गए दो नॉन ओपियोइड्स के और ये हो गए हमारे ओपियोइड्स के। एंटीटसिव के मैं थर्ड पॉइंट की बात करूँ तो वो है हमारा एंटी हिस्टामिन्स। तो एंटी हिस्टामिन्स का क्या मतलब है, कुछ ऐसे ड्रग्स होते हैं जो हिस्टामिन के रिलीज को रोक देते हैं। जैसे आ, हमारा कोई एलर्जन है वो हमारे लंग्स में पहुंच गया और वहाँ पे क्या है मास्ट सेल प्रेजेंट रहते हैं जो क्या है ग्रेनुलेशन करते हैं, और जिसकी वजह से क्या है केमिकल रिलीज होने लगते हैं, यानी हमारे हिस्टामिन वगैरह रिलीज होने लगते हैं, जो क्या है कफ को कॉज करते हैं, यानी कफ उनकी वजह से क्या है गले में बनने लगता है। तो हिस्टामिन के रिलीज को रोकने के लिए क्या है कुछ ड्रग्स रहते हैं जो क्या है हमारे एंटीटसिव रहते हैं। तो ये हमारे कुछ ड्रग्स हैं जैसे सी पी एम, डी पी एच और प्रोमीथाजिन। बात करें इसके फोर्थ पॉइंट की तो फिर आता है हमारा एडजुसेंट एंटीटसिव। तो इसमें भी हमारे दो एग्जाम्पल आ जाते हैं, सल्ब्यूटामोल और फिर आ जाता है हमारा टर्ब्यूटालिन्स। तो ये हमारे हो गए एंटीटसिव ड्रग्स। और अब हम बात करते हैं एक्सपेक्टोरेंट एंड एंटीटसिव। तो इनके बारे में थोड़ी डिटेल देख लेते हैं क्या कुछ होते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे expectorants की। तो expectorants जो होते हैं वो क्या है, म्यूकोकाइनेटिक्स होते हैं नेचर में, यानी उनका अगर नेचर देखा जाए तो म्यूकोकाइनेटिक होते हैं। और म्यूकोकाइनेटिक का क्या मतलब होता है, To drive exit from the chest, यानी कुछ भी हमारे अगर चेस्ट में या गले में फंसा हुआ है उसे क्या बाहर निकालना बॉडी से, तो ये होता है हमारा म्यूकोकाइनेटिक। तो सबसे पहले हम पहला पॉइंट देखते हैं, the term expectorants means to drive mucus exit from the chest. तो expectorants का क्या मतलब होता है? Drive mucus exit from the chest, ठीक है। तो अगर हमारे चेस्ट में या गले में कोई अगर म्यूकस है तो उसे क्या है बाहर निकालते हैं, तो वो होते हैं हमारे expectorants. और mucokinetics means move out the mucus from chest. और म्यूकोकाइनेटिक्स का क्या मतलब रहता है? Move out the mucus from the chest, यानी चेस्ट से म्यूकस को बाहर निकालना। अब बात करते हैं इसके मैकेनिज्म ऑफ एक्शन की, ये किस तरह से काम करते हैं हमारे expectorants. तो सबसे पहले ये क्या है हमारे ब्रोंकियोल में जो है वाटर का सीक्रेशन बढ़ा देते हैं। इससे क्या है विस्कोसिटी कम हो जाती है, यानी जो, अ, म्यूकस का जो गाढ़ापन होता है वो बिल्कुल कम हो जाता है, यानी वाटर में क्या है डाइल्यूट हो जाता है वो। इससे क्या है, अ, पतला होने की वजह से क्या है वो बॉडी से बाहर निकल जाता है ईजिली। और बात करें हम इसके अगले पॉइंट की, तो वो हमारा it increase the bronchial secretion so it decrease the viscosity of mucus which help in the release out. तो ये इसके बारे में हम बात कर चुके हैं। It is mucolytic in nature which dissociate the mucus protein which is present in the mucus and after dissociation mucus release from the chest to outside. और इसके दूसरे प-, पॉइंट की हम बात करें तो it is mucolytic in nature. तो ये म्यूकोलाइटिक होता है नेचर में। इसका क्या मतलब होता है? म्यूकस में जो मौजूद जो प्रोटीन होती है वो होती है हमारी म्यूसिन। तो म्यूसिन को क्या है, ये जो, अ, एक्सपेक्टोरेंट होते हैं वो क्या है छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ देते हैं, यानी इस बड़े प्रोटीन को क्या है छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ देते हैं। तो इसकी वजह से क्या है म्यूकस का डिसोसिएशन हो जाता है, यानी वो लाइट हो जाता है और टूट जाता है। तो लाइट होने की वजह से क्या है ये ईजिली, अ, आउट हो जाता है, यानी बॉडी से बाहर निकल जाता है। और अब हम बात करेंगे bronchial secretion increase by two method. तो जो ब्रोंकियल में जो वाटर सीक्रेशन होता है तो वो क्या है दो तरी अलग अलग तरीक़ों से जो है, अ, इसको बढ़ाया जा सकता है। जैसे एक तो होता है हमारा डायरेक्ट और एक होता है हमारा रिफ्लक्स। तो डायरेक्ट अगर मेथड की हम बात करें तो वो होता है हमारा volatile oil, eucalyptus oil, alcohol, clove oil, ठीक है। और स्टीम लेके भी हम जो है, अ, अ, वाटर सीक्रेशन को जो है बढ़ा सकते हैं अपने ब्रोंकाइल में। और बात करें इसके अगले की तो वो हमारा रिफ्लक्स। रिफ्लक्स का मतलब है कुछ ऐसे गैस्ट्रिक इरिटेंट दिए जाएँ जिससे क्या है, अ, पेट में कुछ इरिटेशन कॉज हो और जिसकी वजह से क्या है वाटर सीक्रेशन ऑटोमेटिक हमारे गले में जो है बढ़ जाता है और जिसकी वजह से रेस्पिरेशन बढ़ जाएगा हमारा, ठीक है। और अब बात करते हैं हम एंटीटसिव की। तो एंटीटसिव क्या होते हैं? Cough सेंटर सप्रेसेंट। तो अगर हम cough सेंटर को ही अगर हम ब्लॉक कर दें, यानी सिग्नल उस तक पहुंच ही ना पाए, तो क्या है इस कंडीशन को बोलते हैं हम एंटीटसिव। तो antitussive drugs जो है हमारे क्या करते हैं, cough सेंटर को ही ब्लॉक कर देते हैं, तो सिग्नल नहीं पहुंच पाता है और cough जो है रिलीज नहीं हो पाता है। तो these are basically cough centre suppressant, they act on C N S and stop the cough suppressant receptor and after this mucus release in the bronchial is stop. तो जो मैंने आपको बताया बस वही है कि सी एन एस से के पास जब मैसेज पहुंचता है और फिर cough सेंटर के पास पहुंचता है और इससे क्या हमारा cough रिलीज होता है।
तो ये जो सी एन एस से कफ सेंटर के पास जो मैसेज जा रहा है, ये क्या है, इसे ब्लॉक कर देते हैं तो कफ सेंटर तक मैसेज नहीं पहुंचता और क्या है, कफ जो है रिलीज नहीं होता है। कोडीन क्या एक बहुत ही फेमस ड्रग है, यानी काफ़ी पहले जो है कोडीन सिरप्स आती थी जो क्या है काफ़ी अच्छी होती थी। तो एक तो क्या है ओपियम यानी अफीम से ये बनती थी, और इस इसके अलावा इसके अलग फीचर, एक और फीचर की बात करूँ तो मैं ये काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव होती थी, यानी बहुत ही अच्छी रहती थी। तो खांसी के लिए सबसे अच्छी थी क्योंकि ये अफीम से निकलती थी। और दूसरी अगर बात करूँ तो ये बहुत अच्छी, बहुत ज़्यादा इफेक्टिव थी और इसका असर जो है काफ़ी लंबे समय तक रहता था। तो most selective to the cough centre. और कफ सेंटर को क्या है, जैसे कोडिन की सबसे खास बात ये थी कि ये सीधे जो है कफ सेंटर से जाके अटैच होती थी, तो यानी इसका जो काम था ये केवल वही करती थी। तो कफ सेंटर पे जाके सीधा ही अटैक करती थी, इसकी वजह से क्या है ये बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव मानी जाती थी। और इसका असर जो है काफ़ी लंबे समय तक रहता था, यानी छः से सात घंटे तक हमें बिल्कुल खांसी नहीं आती थी। तो ये जो है काफ़ी इफेक्टिव जो है सिरप थी। और बात करें इसके एंटीडोट की, तो नोलालसेन इसका एंटीडोट है कि अगर कोडिन लेते लेते अगर बॉडी में कोडिन की मात्रा ज़्यादा हो गई है और तो इसके लिए जो एक एंटीडोट था, तो एंटीडोट को लेने के बाद जो है कोडिन जो है डिक्रीज हो जाता था बॉडी में ईजिली। और बात करें इसके अगले पॉइंट की, तो वो हमारे साइड इफ़ेक्ट। तो कोडिन के कुछ साइड इफ़ेक्ट भी थे। तो साइड इफ़ेक्ट की बात करूँ कि अगर हम इसका अगर ज़्यादा डोज लेते हैं तो क्या है रेस्पिरेटरी डिप्रेशन हो सकता है हमें, यानी सांस लेना सांस लेने में हमें और ज़्यादा दिक्कत आ सकती है, तो रेस्पिरेटरी डिप्रेशन हो सकता है, ड्राउजीनेस हो सकती है, ड्राउजीनेस। और फिर मैं बात करूँ तो इम्पेयर्ड जो है ड्राइविंग हो सकती है कि अगर हम इसे लेके अगर ड्राइविंग वगैरह करते हैं तो क्या है हमें थोड़ा चक्कर आ सकते हैं और क्या हमारा विजन जो है कम हो सकता है। और ड्राउजीनेस की बात करूँ तो क्या इससे थोड़ा नशा हो सकता है, ठीक है। तो क्या ये अफीम से जो है बनती थी, तो इस वजह से क्या है इसमें थोड़ा सा नशा होता है। और बात करूँ मैं इसके कॉन्ट्रा डिस्टेंस की, तो अस्थमा और बच्चों को इसे नहीं लेना चाहिए, तो अस्थमा के ऐसे पेशेंट और जो है बच्चों को इसे नहीं देना चाहिए। तो ये था हमारा चैप्टर नंबर थ्री जो क्या है अच्छे तरीके से फिनिश हो चुका है और ये भी बिल्कुल आसान चैप्टर था और इसमें कोई ज़्यादा प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। नॉर्मली इसमें कुछ ड्रग्स हैं, तो ड्रग्स के हमें बस नाम याद कर लेने हैं, ज़्यादा ड्रग्स भी नहीं है, दस बारह ड्रग्स होंगे। एक्सपेक्टोरेंट और जो एंटीटसिव की हमें डेफिनेशन याद कर लेनी है और उनके फंक्शन हमें पता होना चाहिए, तो ये नॉर्मल सी बात है, तो आप इसे आसानी से जो है लर्न कर सकते हो। तो ये चैप्टर हमारा फ्री हो चुका है और इससे पहले हमारा हमारे जो दो चैप्टर हो चुके हैं, तो ये हमारा थर्ड चैप्टर था। और इसके बाद हम बात करें इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की, तो वो आपको उसी टाइम पे मिलेंगे जब आपके एग्जाम होने वाले होंगे, उससे कुछ दिन पहले आपको जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन प्रोवाइड करा दिए जाएंगे। तो अगर आप उन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कर लोगे तो आपको जो एग्जाम में आसानी रहेगी, यानी तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको तभी मिलेंगे। और अब बात करते हैं इसके अगले चैप्टर्स की, तो अब हमारा फोर और फाइव चैप्टर बचा है, तो मैं कोशिश करूँगा उसे एक ही वीडियो में जो है कवर कर दूंगा मैं उसे। और हो सका अगर चैप्टर अगर ज़्यादा डिफिकल्ट हुआ या बड़ा हुआ तो मैं उसे क्या है अलग अलग जो है दो वीडियोज़ में कन्वर्ट कर दूंगा। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही। Good bye and take care.